Rampur::विश्व युवा कौशल दिवस के शुभ अवसर पर उद्यमिता प्रोत्साहन सम्मेलन का आयोजन स्वावलंबी भारत अभियान समिति जिला रामपुर के तत्वाधान में प्रधानमंत्री कौशल केंद्र सिविल लाइंस रामपुर आई में आयोजित किया गया, जिसमें बेरोजगारी की समस्या के समाधान हेतु व्यापक प्रपत्र ऐसे जन जागरण प्रबोधन में योजना की जरूरत है। उसके लिए आर्थिक संगठनों के साथ साथ शैक्षिक व सामाजिक संगठनों की एक व्यापक पहल है। स्वावलंबी भारत अभियान उन्नीस सौ सैंतालीस में राजनीतिक स्वतंत्रता के बाद एवं पिछले तीस वर्षों के वैश्वीकरण की नीतियों के मिश्रित परिणाम मिले हैं, जबकि इसकी अवधि के दौरान सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि उसके पूर्व के चालीस वर्षों की नियोजित वृद्धि की तुलना में अधिक ठीक, किंतु रोजगार के अवसर पर अनुपातिक रूप से निर्मित नहीं हुई।
आ, मैं कुलदीप सिंह हूँ। स्वावलंबी भारत अभियान जो ये राष्ट्रीय स्तर पर अभियान चल रहा है, इसका मेरठ प्रांत का प्रांत समन्वय का दायित्व मेरे पास है और ये राष्ट्रीय आंदोलन समझिए, चेतना का विषय है स्वावलंबी भारत अभियान। ये पूरे राष्ट्र में प्रत्येक ज़िले स्तर पे इसके करणीय बिंदु चल रहे हैं। हमारा जो मेन मुख्य उद्देश्य है वो हिंदुस्तान से बेरोज़गारी को शून्य पर लाना है। ये लंबा अभियान है, आगामी दो तीन वर्षों तक चलेगा और इसका उद्देश्य है कि हमारा देश, हमारा भारतवर्ष स्वावलंबी हो और विश्व में अग्रणी हो अर्थव्यवस्था में। ये संघ द्वारा जो संघ के महत्वपूर्ण बाईस संगठन हैं वो सभी इस अभियान में सहयोगी हैं और सभी संगठनों के सहयोग से स्वदेशी जागरण मंच के पटल पे ये अभियान चल रहा है, राष्ट्रीय स्तर पे है। और आज जैसा कि हमारा विश्व युवा कौशल दिवस है पंद्रह जुलाई, तो विश्व युवा कौशल दिवस से पूरे देश में एक साथ प्रत्येक ज़िले में युवाओं को संबोधित करने का कार्यक्रम चल रहा है, युवाओं को अंदर चेतना फैलाने का कार्यक्रम चल रहा है, ताकि हमारे सभी युवा, हमारे भाई, हमारी बहनें स्वावलंबन की तरफ बढ़ें, स्वरोजगार की तरफ बढ़ें और वो जॉब सीकर की बजाय जॉब प्रोवाइडर बन पाएँ। इसमें बेसिकली युवाओं को यही मुख्यतः बताया जाएगा, बताया जा रहा है कि वो नौकरियों को तलाशने के बजाय नौकरियों के सृजन के लिए अपना दायित्व उठाएं, वो नौकरियां ढूंढने के बजाय नौकरियां देने वाले बने, क्योंकि हमारा आंकड़ा बताता है कि हमारे देश की अर्थव्यवस्था में जो रोज़गार में जो सबसे बड़ा योगदान है करीब अस्सी परसेंट, वो हमारे लघु कुटीर कृषि क्षेत्र से आता है। अगर हम उस क्षेत्र को और प्रबल बनाएंगे तो हमारा देश ना केवल आर्थिक रूप से मजबूत होगा, सुदृढ़ होगा, बल्कि जो हमारे पास सबसे ज़्यादा युवा शक्ति है, जो सैंतीस करोड़ रुपए युवा हमारे पास पंद्रह से पैंतीस वर्ष की आयु के हैं, हम पूरी दुनिया में सबसे युवा देश हैं। हम उस शक्ति को, सामर्थ्य को बेहतर इस्तेमाल कर पाएंगे अपने देश के विकास के लिए।